नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने रविवार को संडे संवाद कार्यक्रम में स्वीकार किया कि उत्सव के दौरान लापरवाही बरतने के कारण कम्युनिटी ट्रांसमिशन के चरण तक भारत पहुंच चुका है। हालांकि यह संख्या कुछ राज्यों और जिलों तक ही सीमित है। स्वास्थ्य मंत्री का यह बयान पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के उस बयान के बाद आया है, जिसमें उन्होंने कहा था कि सूबे में कोविड नाइन्टीन का कम्युनिटी स्प्रेड अब शुरू हो गया है। बता दें कि संडे संवाद के छठे संस्करण में उन्होंने केरल में ओनम उत्सव के दौरान बरती गई लापरवाही के मद्देनजर कहा कि सभी राज्यों के लिए यह सबक होना चाहिए। झारखंड शिक्षा मंत्री के हालात बिगड़ी, अब वेंटिलेटर पर। झारखंड के शिक्षा मंत्री की हालात बिगड़ गई है, उन्हें वेंटिलेटर पर शिफ्ट कर दिया गया है। बता दें कि ऑक्सीजन लेवल गिरने के बाद उनको वेंटिलेटर पर रखने का फैसला किया गया। सूबे के सबसे बड़े अस्पताल Rajendra institute of medical science के डॉक्टर प्रदीप भट्टाचार्य व मेडिका के डॉक्टर विजय मिश्रा ने उन्हें वेंटिलेटर पर शिफ्ट किया है। रांची के पूजा पंडालों में नो मास्क नो एंट्री। राजधानी रांची में दुर्गा पूजा को लेकर झारखंड सरकार द्वारा जारी पूजा गाइडलाइन को सख्ती से पालन करने के प्रति गंभीर हैं। कोरोना संक्रमण की रोकथाम को ध्यान में रखकर सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन को विभिन्न दुर्गा पूजा समिति के सदस्य अनिवार्य रूप से पालन करना शुरू कर दिया है। बता दें कि इस बार पूजा पंडालों में आने वाले श्रद्धालुओं को बिना मास्क पहने पंडालों में प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। वहीं सोशल डिस्टेंसिंग पर भी विशेष जोर है। जे टेट 2016 उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की तबीयत बिगड़ी, रिम्स रेफर। जे टेट 2016 उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का अनिश्चितकालीन आमरण अनशन ग्यारहवां दिन भी जारी रहा। बता दें कि 8 अक्टूबर से अनशन पर बैठने के कारण रविवार को मोहम्मद अफरोज आलम की तबीयत बिगड़ गई। इसके बाद अभ्यर्थी ने अफरोज आलम को इलाज के लिए निजी अस्पताल ले गए। अस्पताल में डॉक्टर ने अफरोज को सलाइन चढ़ाने और कुछ पेय पदार्थ लेने की सलाह दी, लेकिन वह फिर से अनशन स्थल पर आ गए। वहां पहुंचने के कुछ ही घंटे बाद वह अनशन स्थल पर बेहोश हो गए। इसके बाद उसे सदर अस्पताल ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने रिम्स रेफर कर दिया। हाई स्कूल नवनियुक्त शिक्षकों ने की बैठक। झारखंड में नवनियुक्त हाई स्कूल शिक्षकों की नियुक्ति के मामले में सुप्रीम कोर्ट में 4 नवंबर को अगली सुनवाई होगी। कोर्ट में शिक्षकों का पक्ष बेहतर तरीके से रखने के लिए रविवार को रांची के गोविंदम बैंक्वेट में समीर चौधरी की अध्यक्षता में तेरह अनुसूचित जिलों के प्रतिनिधिमंडल की बैठक हुई। इसमें आगे की रणनीति पर चर्चा की गई। शिक्षक समूह के मीडिया प्रभारी ने बताया कि राज्य सरकार ने अब तक अपना पक्ष नहीं रखा है। वहीं सरकार बार बार यह दावा कर रही है कि वह उम्मीदवारों के साथ है। पंचायत सचिव के अभ्यर्थियों ने मांगी इच्छा मृत्यु। पंचायत सचिव के सफल अभ्यर्थियों की नियुक्ति नहीं किए जाने पर मोराबादी मैदान में अनिश्चितकालीन धरना रविवार को भी जारी रहा। बता दें कि रविवार को धरना पर बैठे लोगों ने सरकार से इच्छा मृत्यु मांगी है। धरना पर बैठे लोग हाथ में पोस्टर लिए थे, जिस पर नियुक्ति दो या इच्छा मृत्यु दो लिखा था। धरना पर बैठे लोगों का कहना है कि वर्ष 2017 में ही नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की गई थी, परिणाम की भी घोषणा कर दी गई है, लेकिन अभी तक नियुक्ति प्रक्रिया शुरू नहीं की गई है।
रांची शहर के लोगों से आज से होल्डिंग टैक्स वसूला जाएगा। रांची नगर निगम में सोमवार से श्री पब्लिकेशन द्वारा काम शुरू कर दिया जाएगा। कंपनी होल्डिंग, ट्रेड लाइसेंस और वाटर कनेक्शन का आवेदन लेगी। काम शुरू किए जाने को लेकर कंपनी द्वारा अपने टैक्स कलेक्टरों के साथ रविवार को बैठक की गई। इसमें सभी टैक्स कलेक्टरों को निर्देश किया गया कि सोमवार से सभी फील्ड में निकले। राज्य भर के वित्त रहित शिक्षक आज करेंगे उपवास, 20 को सीएम को देंगे ज्ञापन। राज्य के वित्त रहित शिक्षकों ने आंदोलन का ऐलान कर दिया है। स्थापना अनुमति प्राप्त स्कूलों का अनुदान बंद करने के खिलाफ सोमवार से वित्त रहित शिक्षक आंदोलन करेंगे। बता दें कि राज्य भर के दस हजार से अधिक वित्त रहित शिक्षक उपवास करेंगे। वहीं मंगलवार को मुख्यमंत्री, मुख्य सचिव और शिक्षा सचिव को अपनी मांगों का ज्ञापन देंगे, जबकि 21 अक्टूबर को वित्त रहित शिक्षक काला बिल्ला लगाकर काम करेंगे। दुर्गा पूजा में तीन हजार फोर्स की तैनाती। कोरोना के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए इस बार छोटे पूजा पंडाल, मंदिर और घरों में ही दुर्गा पूजा का आयोजन किया जाएगा। इसको लेकर रांची पुलिस तैयारी में जुट गई है। बता दें कि दुर्गा पूजा के दौरान रांची पुलिस के अलावा जैप, रैफ और क्यूआरटी के जवान तैनात किए जाएंगे। संवेदनशील इलाके में रांची पुलिस के अलावा रैफ की टुकड़ी तैनात की जाएगी। जानकारी के अनुसार दुर्गा पूजा में सुरक्षा व्यवस्था को लेकर तीन हजार अतिरिक्त जवान तैनात होंगे। झारखंड के शिक्षकों के इनोवेशन को जानेंगे देश भर के शिक्षक, सभी जिलों से 25-25 का चयन। झारखंड के शिक्षकों के द्वारा किए गए इनोवेशन को देश भर के शिक्षक जानेंगे। कोरोना संक्रमण काल और लॉकडाउन अवधि में शिक्षकों की ओर से शिक्षा के क्षेत्र में किए गए इनोवेशन से दूसरे राज्यों के शिक्षक भी रूबरू होंगे। बता दें कि वहीं दूसरे राज्यों के शिक्षकों के इनोवेशन से झारखंड के शिक्षक भी प्रेरित होंगे। राज्य के सभी जिलों से 25-25 शिक्षकों का चयन किया जाएगा। झारखंड में तीन सौ पचासी नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से एक सौ अंठानवे, बोकारो तेईस, पूर्वी सिंहभूम बीस, धनबाद सत्रह, देवघर सत्रह, दुमका चार, गढ़वा पंद्रह, गिरिडीह चार, गोड्डा दो, गुमला दो, हजारीबाग ग्यारह, जामताड़ा पाँच, खूंटी पाँच, कोडरमा एक, लातेहार एक, लोहरदगा नौ, पलामू तीन, रामगढ़ पंद्रह, सरायकेला छः, सिमडेगा बारह, पश्चिमी सिंहभूम से ग्यारह मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या छियानवे हज़ार तीन सौ बावन है, जबकि नवासी हज़ार ग्यारह लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ उनचालीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पचहत्तर लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ बासठ है, जबकि छियासठ लाख अंठावन हज़ार नौ सौ सैंतीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख चौदह हज़ार छः सौ उनतीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस पचपन हज़ार पैंतीस मिले हैं, जबकि चौंसठ हज़ार पाँच सौ अड़तीस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में रविवार को सात की मौत हुई है, जो रांची से तीन, पलामू से एक, कोडरमा से एक, धनबाद से एक, देवघर से एक की मौत हुई है। रविवार को चार सौ बावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। राज्य में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: बोकारो तीन सौ इक्कीस, चतरा नवासी, देवघर अंठानवे, धनबाद दो सौ बयासी, दुमका एक सौ तेरह, जमशेदपुर तेरह सौ सत्ताईस, गढ़वा छियासठ, गिरिडीह बासठ, गोड्डा उनहत्तर, गुमला एक सौ उनासी, हजारीबाग एक सौ इकहत्तर, जामताड़ा चौंसठ, खूंटी एक सौ तिरासी, कोडरमा एक सौ तिरासी, लातेहार एक सौ बारह, लोहरदगा चौंतीस, पाकुड़ पचास, पलामू छप्पन, रामगढ़ एक सौ चौंसठ, रांची तेईस सौ बावन, साहेबगंज पैंतीस, सरायकेला दो सौ अंठावन, सिमडेगा एक सौ छब्बीस, चाईबासा एक सौ आठ हैं। दुर्गा पूजा अवकाश के बाद फिजिकल कोर्ट शुरू करने की मांग। झारखंड हाई कोर्ट के वकीलों ने दुर्गा पूजा अवकाश के बाद फिजिकल कोर्ट शुरू करने की मांग की है। अधिवक्ताओं ने कहा है कि लॉकडाउन और कोरोना संक्रमण के दौरान वकीलों ने कोर्ट से पूरे तालमेल के साथ काम किया है, लेकिन वकीलों की परेशानी का ध्यान नहीं रखा जा रहा है। इसे देखते हुए पूजा अवकाश के बाद दो नवंबर से फिजिकल कोर्ट शुरू करना चाहिए। पंद्रह नवंबर से राज्य में शुरू होगी धान की खरीद। नए कृषि सुधार कानून के सैद्धांतिक विरोध के बीच राज्य सरकार ने झारखंड में अधिक से अधिक किसानों से सीधे न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान की खरीद का निर्णय लिया है। किसानों से एमएसपी पर धान की खरीद की प्रक्रिया राज्य स्थापना दिवस 15 नवंबर से शुरू की जाएगी। राज्य सरकार एमएसपी के अलावा किसानों को प्रति क्विंटल एक सौ बत्तीस रुपये का बोनस भी मुहैया कराएगी। बता दें कि राज्य में प्रति क्विंटल धान की खरीद दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल होगी। धनबाद उपायुक्त के निर्देश पर धनबाद जेल में छापेमारी। धनबाद जेल में किसी भी बड़ी आपराधिक घटना के मद्देनजर धनबाद उपायुक्त के निर्देश पर रविवार को जिला प्रशासन ने औचक छापेमारी की। जानकार सूत्रों के अनुसार कोयलांचल में बहुचर्चित नीरज सिंह हत्याकांड से जुड़े शूटरों को दूसरे जेल में शिफ्ट करने के लिए निकाले जाने के तुरंत बाद छापेमारी की गई। झारखंड में वित्तीय कुप्रबंधन से वित्तीय अराजकता, दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष एवं सांसद दीपक प्रकाश ने रविवार को राज्य सरकार पर कड़ा हमला बोला। प्रकाश ने प्रदेश कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में कहा कि एक तरफ राज्य में बलात्कार, लूट, हत्या, उग्रवाद की घटनाओं में बेतहाशा वृद्धि हुई है। राज्य में औसत प्रतिदिन पाँच बलात्कार और हत्या की घटना हो रही है। खनिजों की तस्करी हो रही है। राज्य का बालू, पत्थर, खनिज की लूट हो रही है, पर राज्य सरकार मौन है। कृषि कानून के खिलाफ कांग्रेस का हस्ताक्षर अभियान शुरू। केंद्र सरकार द्वारा लागू कृषि कानून 2020 के खिलाफ पाकुड़ जिला कांग्रेस कमेटी ने रविवार को हस्ताक्षर अभियान शुरू किया। मौके पर जिला अध्यक्ष उदय लक्ष्मानी ने कहा कि मोदी सरकार जन विरोधी सरकार है। नए कृषि कानून में किसानों की भावनाओं की अनदेखी की गई है। देवघर एसपी ने पीएसआई की चल रही ट्रेनिंग की समीक्षा की। देवघर एसपी अश्विनी कुमार सिन्हा ने स्थानीय सूचना भवन सभागार में रविवार को जिले में प्रतिनियुक्त पीएसआई की चल रही ट्रेनिंग की समीक्षा किया और आवश्यक दिशा निर्देश दिए। बैठक में ट्रेनिंग कर रहे अधिकारी सहित विभागीय परीक्षा में उत्तीर्ण कर सब इंस्पेक्टर बन गए हैं, वे सभी लोग मौके पर उपस्थित थे। बरहेट एवं दुमका बलात्कार हत्या मामले में भाजपा का धरना। भाजपा के कार्यकर्ताओं ने दुमका और बरहेट में हुई नाबालिग के साथ बलात्कार और हत्या के विरोध में स्थानीय वीआईपी चौक पर धरना एवं प्रदर्शन किया। कार्यक्रम में मुख्य रूप से देवघर जिला भाजपा महिला अध्यक्ष विजय सिन्हा आदि मौजूद थे।
मौके पर भाजपा नेताओं ने कहा कि पिछले कई महीने से जिस प्रकार राज्य में बलात्कार और हत्या की घटनाएं बढ़ रही है, यह काफी चिंतनीय और निंदनीय है। नेताओं ने कहा कि मुख्यमंत्री में थोड़ी सी भी अगर नैतिकता बची है तो जल्द से जल्द अपराधियों को पकड़वा कर फांसी की सजा दिलवाएं। जोन्हा फॉल पहुंची मुख्यमंत्री Hemant Soren की पत्नी। मुख्यमंत्री Hemant Soren की पत्नी कल्पना सोरेन रविवार को पिकनिक मनाने जोन्हा फॉल पहुंची। कल्पना सोरेन के साथ सिल्ली की पूर्व विधायक सीमा महतो सहित स्वजन व मित्रगण भी थे। करीब छह घंटे तक कल्पना अपने स्वजनों एवं मित्रगणों के साथ फॉल में रही। बता दें कि मुख्यमंत्री की पत्नी कल्पना सोरेन के जोन्हा फॉल में आने से प्रशासन ने फॉल को पूरी तरह से सील कर दिया। जोन्हा फॉल जाने वाले दोनों तरफ के रास्ते को बंद कर दिया गया। घूमने आए पर्यटकों को वापस कर दिया गया था। रांची पुलिस ने शनिवार को अवैध शराब माफियाओं के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए भारी मात्रा में नकली शराब बरामद किया है। मुख्यमंत्री के छोटे भाई बसंत सोरेन ने कहा कि आप मुझ पर भरोसा करें, आपके भरोसे पर मैं हमेशा खरा उतरने का प्रयास करूंगा। राज्य भर में बढ़ रही बलात्कार की घटनाओं को लेकर अपर्णा सेन ने धरना दिया और कहा कि Hemant Soren में महिलाएं सुरक्षित नहीं है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कराटे के गोल्ड मेडलिस्ट बिमला मुंडा को अविलंब मदद करने का निर्देश रांची उपायुक्त के दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों का शेयर अवश्य करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.